भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज बात करेंगे हम गुजरात वुमेंस और यूपी वुमेंस के बीच में होने वाले आज के डब्ल्यूपीएल मैच के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगा, बस आप लोग वीडियो को पूरी तरह से देख लेना। हर एक प्लेयर के बारे में डिस्कशन करेंगे कि कौन सा प्लेयर आपकी टीम में होना चाहिए, कौन से प्लेयर को आप पिक करेंगे और कौन से प्लेयर आज की टीम के लिए आपकी ड्रीम टीम में रहेंगे। तो आज वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, और जो लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और लाइक भी कर लेना यार, ठीक है। टेलीग्राम को ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट सेक्शन में है, तो वहाँ से आप लोग सीधा सीधा ज्वाइन कर लो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं मैच के बारे में। तो मैच नंबर सत्रह गुजरात वुमेंस और यूपी वुमेंस के बीच में आज खेला जाएगा और साढ़े तीन बजे मैच स्टार्ट होगा दोस्तों। और वेदर की बात करें तो रेन के चांस नहीं है, ठीक है, बहुत कम चांस हैं, लेकिन थोड़ा क्लाउडी वेदर रह सकता है, ठीक है। स्टेडियम रहेगा ब्राबोर्न स्टेडियम मुंबई का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो थोड़ा सा बैटिंग पिच यहाँ पे देखने को मिलता है, स्पेशली अगर स्ट्रॉन्ग टीम यहाँ पे बैटिंग करे तो, ठीक है। और यहाँ पे टोटल अठारह मैच खेले जा चुके हैं दोस्तों, जिनमें एवरेज स्कोर 165 का रहा है। और बॉलिंग फर्स्ट अच्छा डिसीजन रहता है इस ग्राउंड पे, और वही बॉलिंग फर्स्ट के जीतने ही के ही बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल यहाँ पे अठारह मैच खेले जा चुके हैं इस सीज़न, और जिसमें से बैटिंग फर्स्ट ने आठ मैच जीता है और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने यहाँ पे दस मैच विन किया है। बात करें यहाँ पे हेड टू हेड रिकॉर्ड की आ, दोनों टीमों के बीच में, तो पाँच मार्च को जो मैच हुआ था इनके बीच गुजरात वुमेंस और यूपी वुमेंस के बीच में, जिसमें नौ तेरह विकेटें गिरी थी तो चार फास्ट और सॉरी नौ फास्ट और चार स्पिन, तो ऐसा कहानी रहा था। इसमें टॉप परफॉर्मर्स रहे थे दोस्तों हरलीन देओल छियालीस, गार्डनर इसमें पच्चीस, Grace Harris fifty nine fifty nine, KP Navgire fifty three, Kim Garth को पाँच विकेट मिले थे, एक्लेस्टन बाईस रन not out plus दो विकेट, दीप्ति शर्मा दो विकेट। तो इस टफ प्रकार की कहानी रही थी इनके last head to head match की। तो आज भी कुछ ऐसा कुछ सिनेरियो आपको देखने को मिल सकता है। इस वेन्यू पे लास्ट मैच देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों हाई स्कोरिंग देखने को मिला है आपको, यहाँ पे थोड़ा सा लो स्कोरिंग, यहाँ पे दोस्तों डिसेंट स्कोरिंग आपको देखने को मिला है, और यहाँ पे भी डिसेंट स्कोरिंग, और यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा हाई स्कोरिंग मिला है। यहाँ पे एक चीज़ आप गौर करोगे, थोड़ा सा स्पिनर्स को ना हेल्प होता जा रहा है, ठीक है। लास्ट के मैचेस में देख सकते हो आठ विकेट, आठ स्पिन, आठ स्पिन, दस स्पिन, उसके बाद चार स्पिन, तो थोड़ा सा स्पिन का क्रेज रहेगा। और यूपी वुमेन्स में दीप्ति शर्मा एक्लेस्टन है, तो और भी स्पिनर्स को यहाँ पे थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रख के आज की टीम बनानी है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं गुजरात वुमेन्स के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। दोस्तों यहाँ से ओपन करेंगे सोफी डंकली और लॉरा वोल्वार्ट, और ठीक है, दोनों करेंगे। इनके टी ट्वेंटी स्टेट्स भी आप देख सकते हो सारे के जिसके भी देखना है, जैसे Sophia Dunkley T twenty I के तिरालीस मैच में छः सौ चौबीस रन, तीस का एवरेज, एक विकेट है। और दोस्तों रिसेंट जो इनिंग चल रहा है उसमें रिकॉर्ड देख सकते हो आप, ठीक है। तो सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने लिख रखी है, आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं, यहीं पे सब चीज़ कवर है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं थोड़ा सोफी डंकली ने क्या किया है इस सीज़न। दोस्तों इस सीज़न एक मैच छोड़ के अच्छा खासा नॉक नहीं आया है, बाकी प्लेयर है आज के गेम में अच्छा कर सकती हैं, ज़रूर इनको ट्राई कीजिएगा, ठीक है। लॉरा वुल्फार्ड दोस्तों लास्ट के दो मैच में काफ़ी अच्छा इन्होंने किया है, ठीक है। 57 ऑफ 68 की इनिंग इन्होंने खेली है, ज़रूर टीम में ट्राई करेंगे। ये प्लेयर ऐसी ने दोस्तों कि नौ में नौ मैचेस में सात मैचेस में अच्छा करेगी, दो मैचेस में फ्लॉप रहेगी, ठीक है। इस टाइप से प्लेयर है तो ज़रूर इनको ट्राई करना, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगी। सुबनैनी मेघना दोस्तों लास्ट मैच थोड़ा सा अच्छा रहा था, इकतीस रन किए थे, उससे पहले उतना अच्छा खासा नॉक नहीं आया था। अभी के लिए मैं इनको प्रीफर नहीं करूँगा, बाकी आप ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर लेना, ठीक है। हरलीन देओल है दोस्तों हमेशा अच्छा कर कर रही है और हर मैच में देखिए अच्छा सा स्कोरिंग रहा इनका, छियालीस, सिक्सटी सेवन, बीस, बाईस, इकतीस, बारह not out. और अभी दोस्तों एक आध बार बॉलिंग भी करा करा ले रही है, इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों एस्ले गार्डनर आती हैं। एस्ले गार्डनर भी काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर हैं और हर मैच में अच्छा करके दे रही हैं, देख सकते हो इनका भी इनिंग काफ़ी अच्छा है और लास्ट मैचेस में भी काफ़ी अच्छा किया है इन्होंने, तो ज़रूर इनको टीम में लेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की प्रबल दावेदार रहेंगी। दयालन हेमलता बैटिंग आती है तो काफ़ी अच्छा कर लेती हैं ये और एक डिसेंट स्कोरिंग ये कर सकती हैं, चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो इनको, बाकी स्मॉल लीग के लिए भी प्रीफर नहीं करूँगा, ठीक है। ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर लेना। स्नेह राणा है दोस्तों लास्ट के मैचेस में मस्त इनको एक एक विकेट मिल ही रहा है, देख सकते हो बीस रन एक विकेट, फिर एक विकेट एक विकेट, और पिच थोड़ा सा स्लोअर रहेगा तो ज़रूर इनको टीम में ट्राई कर लेना, ठीक है, आज की मैच में, और स्लोअर पिच ही रहेगा। उसके बाद दोस्तों अश्वनी कुमारी हैं, आ, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे नहीं लगती। सुषमा वर्मा भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बैटिंग करने के बहुत कम चांसेस है। किम गर्थ इंपॉर्टेंट हो सकती है, लास्ट जो UP women's sorry last match जब इन्होंने खेला था इस टीम के अगेंस्ट तो किम गर्थ ने पाँच विकेट लिए थे, ये वाला पाँच विकेट उन्हीं का है और अभी भी अच्छे फॉर्म में है, बैटिंग से भी अच्छा कर सकती हैं, तो ज़रूर किम गर्थ को ट्राई करेंगे। Tanuja Kanwar left arm orthodox bowler, चाहो तो टीम में ट्राई कर लेना, वरना फिर ड्रॉप भी कर सकते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी, ठीक है। Left arm medium sorry bowling कराती हैं। और उसके बाद दोस्तों बेंच के प्लेयर्स हैं, कोई भी खेले तो मैं आपको सीधा टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, बाकी खेलने के बहुत कम चांसेस हैं यहाँ पे बाकी प्लेयर्स के। यहाँ पे दोस्तों स्टार्टिंग और आपको तनुजा कंवर, एस्ले गार्डनर और किम गर्थ करते दिखेंगी। डेथ में आपको एस्ले गार्डनर, किम गर्थ और सॉरी अनबल सदरलैंड नहीं खेल रही हैं, लास्ट मैच इन्होंने मिस किया था तो यहाँ पे नहीं खेलेंगे।
तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यूपी वुमेन्स के प्रॉपर प्लेइंग इलेवन के बारे में यहाँ से। तो यहाँ से ओपन करते हैं एलिजा हिली, देविका वैद्य, ठीक है। एलिजा हिली विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देती हैं और साथ ही साथ बैटिंग से भी काफ़ी अच्छा रहता है, तो ज़रूर इनको टीम में ट्राई करना, ठीक है। एक कॉमन प्लेयर रहेंगे जिनको ट्राई करना होगा अपनी टीम में, ठीक है। देविका वैद्य थोड़ी सी रिस्की प्लेयर लगती हैं और कभी खेलेंगी मतलब ऐसा प्लेयर है ना कि दस मैच में दो तीन मैच में अच्छा खेलेगी, बाकी में फ्लॉप चल रही है, तो चाहो तो ट्राई कर सकते हो। अगर बॉलिंग भी करती है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है, बाकी ग्रैंड लीग की पिक रहेंगी ये, ठीक है। स्मॉल लीग के लिए प्रीफर नहीं करूँगा। केपी नवगिरे हैं और इनकी बैटिंग आती है तो काफ़ी अच्छा कर लेती हैं, देख सकते हो फिफ्टी थ्री और सत्रह बाईस बारह, तो ऐसा कुछ इनिंग रहा है इनका, तो ज़रूर इनको टीम में ट्राई कर लेना। एज ग्रैंड लीग में तो ज़्यादा बोलूँगा, बाकी स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्क रहेंगी। तालिया मैकग्राथ है दोस्तों, right arm right hand bat right arm medium bowling कराएंगी और अभी रिसेंट स्कोरिंग थोड़ा सा एवरेज रहा है, ठीक है। यहाँ पे नाइन्टी not out plus एक विकेट, यहाँ पे फिफ्टी प्लस जीरो विकेट, यहाँ पे थर्टी एट। बड़े मैच की प्लेयर हैं, अच्छा कर सकती हैं आज के मैच में, ज़रूर इनको टीम में ट्राई करेंगे, ठीक है। ग्रेस हैरिस हैं दोस्तों और ये काफ़ी ज़बरदस्त बैट्समैन है और बैटिंग आती है तो काफ़ी ज़बरदस्त हिटिंग कर लेती हैं, ज़रूर टीम में ट्राई करना और साथ ही ये बॉलिंग भी कराएंगी, आपको कराते हुए दिखेंगी, ठीक है। दीप्ति शर्मा है दोस्तों, right hand left hand bat right arm over bowling कराती हैं और ये ऑलराउंडर काफ़ी ज़बरदस्त है, हर मैच में अच्छा कर रही हैं, ज़रूर इनको टीम में ट्राई करना है, ठीक है। इनका रिसेंट फॉर्म आप खुद देख सकते हो। सोफी एक्लेस्टन है, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर अगेन और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराती हैं, हर मैच में इनको विकेट मिला है, अभी तक एक भी मैच ऐसा नहीं गया है कि विकेटलेस रही हो, ज़रूर इनको टीम में ट्राई करेंगे, ठीक है, सोफी एक्लेस्टन। और सिमरन शेख है दोस्तों, इन प्रीफर नहीं करूँगा। परसवी चोपड़ा लास्ट मैच में चार ओवर इन्होंने डाले थे, ठीक है, लेग ब्रेक स्लो बॉलिंग कराती हैं, तो आज की ग्रैंड लीग की टीम में अगर ट्राई करना चाहो तो ज़रूर इनको टीम में ट्राई कर सकते हो परसवी चोपड़ा को, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से अंजलि सरवानी है। अंजलि सरवानी क्या है कि स्टार्टिंग और डेथ में भी बॉलिंग कर सकती हैं, तो आप चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर लेना इसको। राजेश्वरी गायकवाड़ हैं दोस्तों और हर मैच में ये चार ओवर करा रही हैं, अभी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगी, ज़रूर इनको टीम में ट्राई कर सकते हो। अभी अच्छा खासा विकेट ले रही हैं, ठीक है, ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों बेंच के प्लेयर्स हैं, अगर कोई भी खेलता है तो मैं सीधा टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। और यहाँ पे दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर आपको अंजलि सरवानी, दीप्ति शर्मा, सोफी एक्लेस्टन करती दिखेंगी। डेथ में आपको सोफी एक्लेस्टन और दीप्ति शर्मा बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगी, ठीक है। तो ये तो हो गया दोस्तों प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। अब एक डेमो टीम मैं बना के बताता हूँ आपको, आप देख लीजिएगा कि मेरी टीम में कौन-कौन रहेंगे आज के। तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन से 90 और 10 का कॉल रहेगा, तो यहाँ पे 90 कॉल के पास एलिजा हीली के साथ में जाऊँगा, ठीक है। शिंदे और एल यादव इंपॉर्टेंट नहीं है, खेलती भी है तो प्रीफर नहीं करूँगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बैटिंग सेक्शन से सीधा लॉरा वोल्वार्ट मुझे चाहिए दोस्तों, काफ़ी मैच में अच्छा कर रही है, ठीक है, तो इनको ड्रॉप करना रिस्की रहेगा। ग्रेस सर इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, दो से तीन ओवर करेंगी, साथ ही बैटिंग से कंट्रीब्यूशन का रहता है, ठीक है। नीचे में दोस्तों आपके पास डंकली हैं, ठीक है, हरलीन देओल है कंसिस्टेंट प्लेयर, केपी नवगिरे थोड़ा डिफरेंशियल, और एस मेघना है दोस्तों, और दयालन हेमलता थोड़ी डिफरेंशियल, बाकी नीचे के प्लेयर इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसमें ये चारों प्लेयर ऊपर के ये चार प्लेयर डंकली, हरलीन देओल, केपी नवगिरे, एस मेघना, तो ये लोग डिफरेंशियल है। इवन बोलोगे तो ये तीनों डिफरेंशियल है क्योंकि तीनों के बाद दम दमखम है, ठीक है। तो हरलीन देओल को मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, आप डंकली को ले सकते हो दोस्तों, हर मैच में फ्लॉप नहीं होंगी और हिटिंग आते ही हिटिंग करती हैं, that's why थोड़ा सा रिस्की रहती हैं, लेकिन आप डंकली को आज के मैच में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन आ जाते हैं अपन। ऑलराउंडर सेक्शन में जो मुझे चाहिए दीप्ति शर्मा, मैं इनके बिना तो जाऊँगा ही नहीं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से गार्डनर, तो ये दोनों अपने अपने टीम की थोड़ी सी स्ट्रांग है और हमेशा ड्रीम टीम में रहती हैं, तो ज़रूर इन दोनों को तो लेना ही है। ताहिलिया मैकग्राथ को दोस्तों ले सकते हो आप, ड्रॉप भी कर सकते हो ग्रैंड लीग की टीम में, ठीक है। बॉलिंग नहीं करा रही हैं, बॉलिंग कराएं तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। बाकी प्लेयर अच्छी है, हिटिंग कर लेती हैं, अच्छा खासा हिटिंग करना आता है इनको, तो ज़रूर इनको टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ताहिलिया मैकग्राथ को अभी के लिए मैं इनको आ, वेट कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों अनबल सदन खेलने के बहुत कम चांसेस हैं। देविका विद्या को आप ग्रैंड लीग की टीम में चाहो तो ट्राई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ, किम गर्थ हैं और किम गर्थ भी काफ़ी अच्छा कराया था लास्ट मैच में इस टीम के अगेंस्ट, और बैटिंग बॉलिंग दोनों के साथ कंट्रीब्यूशन कर लेती हैं, तो ज़रूर चाहो तो किम गर्थ को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। स्नेह राणा दोस्तों स्लोअर विकेट है तो मैं स्नेह राणा के साथ जाऊँगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आज के मैच की, तो स्नेह राणा को मैं अपने पिक किया हूँ, ठीक है। किम गर्थ को आप ले सकते हो दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। बाकी मैं बॉलिंग सेक्शन में आ जाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ से सोफी एक्लेस्टन मुझे चाहिए, इंपॉर्टेंट है, और राधिका गायकवाड़, ठीक है। तो ये दोनों के, राजेश्वरी गायकवाड़ सॉरी, तो इन दोनों के अगर बिना तो मैं नहीं जाऊँगा। इस्माइल के खेलने का बहुत चांस कम है और वरिहम के साथ खेलने तो इंपॉर्टेंट रहेंगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मानसी जोशी भी नहीं खेली थी लास्ट मैच, और तनुजा कंवर को आप ले सकते हो, डिफरेंशियल रहेंगी, ठीक है। स्पिन विकेट है तो अंजलि सरवानी को आप लेना चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो, बाकी अभी प्रीफर नहीं कर रहा हूँ। अब बाकी के नीचे के प्लेयर्स के खेलने के बहुत कम चांसेस है, ठीक है। बाकी दोस्तों अभी दो प्लेयर मुझे लेने हैं, तो मैं एक तो रिस्क लूँगा डंगली को अपनी टीम में लेने का। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से किम गर्थ या फिर तालिया मैकग्राथ दोनों में से एक प्लेयर को मैं लेना चाहूँगा। किम गर्थ क्या है, बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगी, तालिया मैकग्राथ बॉलिंग नहीं कर रही है, बैटिंग से ही कंट्रीब्यूशन रहेगा इनका। दोस्तों अभी के लिए मैं किम गर्थ को लिया हूँ, तालिया मैकग्राथ भी अच्छी पिक है, ज़रूर टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। रोटेशन के साथ चलना है। यहाँ पे दोस्तों मैंने अपनी कैप्टनसी दी है गार्डनर को और वाइस कैप्टनसी दी है दोस्तों ग्रेस हैरिस को। वाइस कैप्टनसी की बहुत अच्छी अच्छी दावेदार हैं। यहाँ पे सोफी एक्लेस्टन भी है दोस्तों, ठीक है। कैप्टनसी के लिए आप जा सकते हो यहाँ पे इन गार्डनर, एक्लेस्टन, दीप्ति शर्मा और दोस्तों यहाँ पे वडवडाट और ग्रेस हैरिस, ठीक है। आपके पास ऑप्शन है, एलिजा हेली के साथ भी इवन जा सकते हो आप, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी को रोटेट करना है। तो दोस्तों यही फार्मूला है, छः छः प्लेयर्स कैप्टनसी के लिए बताए हुए इंपॉर्टेंट रहेंगी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.